हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और अब मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं अच्छी हूँ, क्योंकि मुझे भी दो तीन दिन से बुखार आ रहा है। और जो मैं ब्लॉग डाल रही थी वो पहले के एडिट थे। मुझे घर आए हुए भी दो तीन दिन हो गए हैं। मेरी जो तबीयत है वो वहीं ख़राब हो गई थी। मैं शुक्रवार को मतलब घर आने की सोच रही थी, पर वीरवार की रात को ही मुझे बुखार आ गया था। और परी को तो मैंने बताया नहीं था, परी को पहले बुखार था, फिर इसका ब्लड टेस्ट करवाया तो इसको हल्की सी डेंगू की शिकायत आ गई थी। वो तो ये था कि इसको बुखार आया था, वैसे ही मैंने फटाफट से डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने तीन दिन की दवाई दी। फिर उसके बाद मतलब इसको तीन दिन की दवाई खाने के बाद ना इसको फिर से बुखार चढ़ा मतलब रात में साढ़े नौ, दस बज रहे थे तो इसे फिर से बुखार चढ़ गया। तो मेरा मन घबराने लग गया, क्योंकि सिस्टर की तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, प्रिया की तबीयत आपने देखा ही था कि उसकी बोतलें वगैरह चढ़ी थी। तो मेरा मन घबराने लग गया। मैंने भाई से बोला, मैंने कहा ऐसा कर, इसको फिर से बुखार आ रहा है तो इसको चेक करवाना। तो भाई रात को ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे इसका ब्लड टेस्ट करवा के आया। मतलब जहाँ वो क्लिनिक था वहीं पे ही उन्होंने रात को ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे इसका ब्लड टेस्ट किया। फिर अगले दिन मॉर्निंग में इसकी रिपोर्ट आई तो इसकी दस हज़ार प्लेटें डाउन थी। तो ये था कि कम ही हुआ था क्योंकि जल्दी से पता चल गया था, तो इसकी जो परेशानी थी वो कम ही हुई थी। तो इसकी दवाई फटाफट से स्टार्ट कर दी थी तो जल्दी से इसने रिकवर कर लिया है। फिर ये ठीक हुई, उसके बाद फिर मेरी तबीयत ख़राब हो गई। और बहन की तो आप जानते ही हैं, प्रिया की। प्रिया को तो अभी भी बहुत ज़्यादा वीकनेस है क्योंकि उसको टाइफाइड हो गया था और टाइफाइड में बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है। मैं, मेरा हाथ दर्द करने लगा है, मैं ज़रा इसको ट्राईपॉड पे लगा देती हूँ। और जैसे ही बहन की तबीयत ठीक हुई, उसको थोड़ा सा आराम मिला, उसके बाद मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मेरे को वीरवार को रात में बुखार आया था। वो तो मतलब मेरे को हल्का फुल्का शरीर, मेरे को ऐसा लग रहा था जैसे कि मेरा शरीर टूट सा रहा है। तो मैंने रात में ही ना पैरासीटामोल खा ली थी। तो रात में मुझे उस दिन मतलब हमारे यहाँ की लाइट चली गई तो मतलब मेरे को ना एकदम बेहोशी सी हो गई थी क्योंकि बुखार मुझे बहुत ज़्यादा हो गया था। तो मुझे इतना पता है कि मेरी सिस्टर की तबीयत ख़राब थी, उसके बाद भी वो मेरे सर में पट्टियाँ रख रही थी और भाई मुझे बार बार चेक कर रहा था क्योंकि मुझे बुखार बहुत ज़्यादा आ गया था मतलब बहुत तेज़ बुखार था। तो मैं आप लोगों के कमेंट के जवाब भी नहीं दे पा रही थी, इसलिए नहीं दे पा रही थी क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब हो गई और फिर उस टाइम पे प्रिया की तबीयत ख़राब थी, फिर परी की तबीयत ख़राब हो गई। जब आपका माइंड टेंशन में होता है तो फिर आपको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती। और जो ये व्लॉग्स है ना, मैं व्लॉग्स क्या होता था कि जब भी थोड़ा सा टाइम मिलता था मैं एडिट कर लेती थी, क्योंकि मुझे पता होता है, क्योंकि जब मायके पहुंच जाते हैं तो फिर आप लोगों को पता ही है कि टाइम नहीं मिलता है। और फिर भाभी की भी आपको पता है, बड़ी वाली भाभी भी का भी नौवां महीना चल रहा था। फिर शुक्रवार की रात को मुझे बुखार बहुत ज़्यादा आया। फिर शुक्रवार को मैं सुबह दवाई लेके आ गई थी। सुबह मतलब मैंने थोड़ी सी दवाई ले ली थी, मतलब तो उससे मतलब आराम नहीं पड़ा। उसके बाद फिर मैं दोबारा दवाई लेने के लिए गई। फिर शुक्रवार की रात को मुझे फिर से बहुत तेज़ बुखार आ गया। लेकिन संडे को भाभी जा रही थी तो मैंने कहा मुझे भी जाना है, क्योंकि मैं सिर्फ दो दिन के लिए गई थी, लेकिन मुझे नहीं पता था मेरी तबीयत ख़राब हो जाएगी और मुझे इतने दिन रुकना पड़ेगा। और बहन ने भी नहीं सोचा था उसकी इतनी तबीयत ख़राब हो गई, वो दो दिन के लिए आई थी और ये समझ लो दस दस दिन रुकना पड़ गया। फिर मैं शनिवार को घर आ गई थी। भाई ने मुझे मतलब ऑटो कर दिया था, भाई छोड़ने आ रहा था, लेकिन फिर बहन की तबीयत भी ख़राब थी, फिर थोड़ा बहुत भाभी को भी ऐसा लग रहा था उनकी भी तबीयत ख़राब है, और एक भाई ड्यूटी गया हुआ था। पता है मतलब क्या था कि एकदम से ना अचानक से सभी को हल्के फुल्के लक्षण आ, आ रहे थे। भाई शाम को आया, भाई भी कह रहा मेरा सर दर्द कर रहा है, मुझे बुखार सा हो रहा है, मतलब एकदम अचानक से ही सभी को होने लग गया, समझ नहीं आया कुछ। और भाई तो बोल रहे अच्छा तो तुम घर ही रहती हैं अपने, आती ही ना, क्योंकि बेचारे एक दिन आते तो छोटी वाली पड़ी हुई थी, दूसरे दिन ड्यूटी से आ रहे हैं तो परी पड़ी हुई, तीसरे दिन ड्यूटी से आए हैं तो मैं पड़ी हुई, तो कह रहे अच्छा तो तुम अपने घर ही रहती, आती नहीं। लेकिन कहते हैं ना जब जो होना होता है वो तो होता है, इसमें कोई गलती थोड़ी ना होती है। तो अभी मेरी भी दवाई चल रही है, मैं दवाई लेके आ गई थी वहाँ से, उन्होंने मुझे पाँच छः दिन की दवाई दे दी थी। उन्होंने बोला अगर पाँच छः दिन की दवाई में आपको फ़र्क नहीं पड़ता है तो आप भी अपना ब्लड टेस्ट करवाना, आ, खाने पीने का ध्यान रखना है, नारियल पानी लेना है, लिक्विड ज़्यादा लेना है और हरी सब्जियाँ खानी है, दाल दलिया ये सब चीज़ें खानी है। और मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, सर में, और पता है इतनी वीकनेस लग रही है बहुत ज़्यादा। और सिस्टर की भी तबीयत ख़राब ही है, ये है कि अभी वो काम तो नहीं कर सकती है, वो भी अपने घर चली गई है क्योंकि बड़ी वाली भाभी चली गई थी क्योंकि उनका डिलीवरी टाइम नज़दीक ही है और उनको भी जाना था। तो हमने कहा अब हम यहाँ रुक के क्या करेंगे, लेकिन छोटे वाले भाई ने कहा था कि रुक जाओ, यहीं रह लो यहीं, क्योंकि वहाँ जाओगे तो फिर तुम्हारी केयर वेयर कौन करेगा। लेकिन ये है आप लोग बोलते हो ना कि मायके जाके अच्छा लगता है, हाँ सच सच बात है कि मायके जाके सच में बहुत अच्छा लगता है। और मैं क्या बोलूँ कि मतलब मेरी बहन की तबीयत उस दिन ख़राब थी, उसके हाथ में जिससे बोतल चढ़ती है वो लगा हुआ था। और जब मुझे रात में बुखार आ गया तो जब मुझे थोड़ा सा होश आया तब मैंने देखा कि वो मेरे सर पे पट्टी रख रही थी।
रात का टाइम हो रहा था, वो मेरे सर पे पट्टी रख रही थी। तो कहते हैं ना भाई बहनों को एक दूसरे की मतलब परेशानी की ना बहुत वो होती है और मेरा भाई मुझे बार बार आके चेक कर रहा था। लेकिन मैं हिम्मत कर रही थी कि मैं मतलब मैं ज़्यादा बीमार नहीं होना चाहती क्योंकि मैं बीमारी से ना तंग आ चुकी हूँ, दवाइयाँ खा खा के तंग आ चुकी हूँ क्योंकि अभी छः महीने भी नहीं हुए तब मुझे कोरोना हुआ था। तो तब मुझे कोरोना हुआ था और पता नहीं क्यों मुझे जल्दी जल्दी से बीमारियाँ लगती हैं बहुत जल्दी। और अब प्रिया की भी तबीयत पहले से ठीक है, लेकिन वीकनेस ज़्यादा है। डॉक्टर ने बोला है खाने पीने का ध्यान ज़्यादा रखना है और मैं भी अपने खाने पीने का ध्यान रखनी हूँ। पता नहीं क्यों ये वाले जो बुखार आ रहे हैं ना, इनमें पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है और सर में दर्द होता है और गले में खराश सी हो जाती है और एकदम से ठंड लग के बुखार आता है। लेकिन सच में मेरे भाई बहन बहुत अच्छे हैं। मुझे मतलब ये, मुझे ये लग रहा था कि मतलब बहन की खुद की तबीयत ख़राब थी जब मुझे बुखार चढ़ा तो खुद भी तबीयत ख़राब होने के बावजूद भी मेरे मतलब सर पे पट्टियाँ रख रही थी, भाई बार बार मुझे चेक कर रहा था और मतलब दोनों भाई भाभी दोनों अच्छे हैं, लेकिन बस ये हम भाभी को देखने गए थे और वो लोग हमें देखने लग गए। ये देखो मतलब कहते हैं ना, सोचते कुछ हैं और हो कुछ जाता है। और काफ़ी सारे लोगों ने मुझे बहुत सारे सवाल करे हैं, मैं उन सारे सवालों का जवाब दूंगी। पहले काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे बोला था कि दीदी आप परी से मिलवा देना, तो पहले आप परी से मिल लो। और मैं अपने घर आ चुकी हूँ, नहीं तो मैं आपको अपनी सिस्टर से भी मिलवाती। और सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने भगवान से प्रेयर करी और कहते हैं कभी-कभी अपने हमारा हालचाल नहीं पूछते हैं, लेकिन जिन्हें हम जानते नहीं हैं, जिनसे हम जल्दी में ही मिले होते हैं, वो लोग हमारे इतने अपने हो जाते हैं, इतने क्लोज़ हो जाते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। आपके, आप लोगों के जो मैसेज हैं, मेरे भाई बहन, मेरे काफ़ी सारे रिलेटिव्स हैं, रिलेटिव्स में हैंगे, वो भी पढ़ते हैं, तो वो खुद बोलते हैं कि तुम्हारे जो सब्सक्राइबर हैं वो कितने अच्छे हैं। Thank you मेरी यूट्यूब फैमिली। मेरे को, मैं गॉड से हमेशा, गॉड की हमेशा धन्यवाद करूँगी कि मुझे इतनी अच्छी फैमिली मिली है जो मेरे दुख सुख में हमेशा मेरे साथ रहती है। अ, वैसे मेरा वीडियो बनाने का कोई पर्पज़ नहीं था, क्योंकि मतलब मुझसे व्लॉग्स इस टाइम बनाए ही नहीं जा रहे हैं और मैं इसलिए और आ गई थी क्योंकि मुझे रक्षाबंधन की सिलाई करनी थी, लेकिन अभी सिलाई उलाई करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, इतनी अंदर से वीकनेस लग रही है। लेकिन जो मेरे कस्टमर हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, मेरे कस्टमर भी हैं, मेरे सब्सक्राइबर भी हैं। तो काफ़ी सारे जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने मेरी वीडियोस देख ली, जो मेरे कस्टमर हैं तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं रिया, तुम आराम से सिल देना, हमें कोई जल्दी नहीं है, हम कुछ भी पहन लेंगे। तो thank you मेरे कस्टमर एंड मेरे सब्सक्राइबर जो आप मेरी प्रॉब्लम्स को समझते हो। और देखो परी अब ठीक है और बहन की भी तबीयत ठीक है, मैंने उससे सुबह ही बात करी थी।
और आप में से बहुत सारे लोग मुझसे बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं तो मैं जल्दी ही उन सवालों का भी जवाब दूँगी। थोड़ा सा मैं ठीक हो जाऊँ, मुझे पता है बहुत सारा काम करना है, मुझे यूट्यूब का भी काम करना है और मुझे स्टिचिंग का भी काम करना है, लेकिन बस जब इंसान ठीक नहीं होता ना तो उसका कोई भी काम करने का मन नहीं करता। मैं बहुत कोशिश करती हूँ, अभी मैं पता है मेरे से उठा ही नहीं जा रहा, सुबह मैं उठ रही लेकिन बार बार चक्कर से आए जा रही, फिर लेट जा रही, उठ रही। आप परी से पूछो, मैं उठने की कोशिश करती हूँ और फिर उसके बाद मतलब शरीर जवाब दे जाता है, फिर लेट जाती हूँ, फिर शरीर जवाब दे जाता है, फिर लेट जाती हूँ। तो मैं नारियल पानी भी पी रही हूँ, गिलोय का रस भी पी रही हूँ, कहते हैं गिलोय का रस भी पीना चाहिए, वो भी थोड़ा सा ताकत देता है। और इस टाइम मेरे सर में दर्द हो रहा था, सो प्लीज़ आप लोग इसे इग्नोर करना। तो मैंने थोड़ी सी विक्स लगा के इसको बांध लिया है। और thank you सच में मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी, जो मेरी, मेरे बारे में, मेरी फैमिली के बारे में इतना अच्छा सोचती है। Thank you thank you. और मेरी सिस्टर की भी तबीयत अब ठीक है, लेकिन कहते हैं ना जो बीमारी होती है उसकी जो वीकनेस है वो जाने में बहुत टाइम लगता है। परी को भी आराम है, वैसे परी आराम है बेटा? हाँ, परी को भी अब आराम है, लेकिन ये है कि अभी मुझे ना बुखार ना रात के टाइम पे चढ़ जाता है। अभी दवाई हैगी मेरी, और अगर वो दवाई खाने के बाद मुझे आराम नहीं मिलता है तो मैं फिर अपना ब्लड टेस्ट करवाती हूँ, क्योंकि बीमारी को ज़्यादा बढ़ाना ठीक नहीं है, क्योंकि ज़्यादा बीमारी बढ़ जाती है तो। और मेरा शरीर तो सच में बहुत जल्दी बीमारियाँ पकड़ता है, पता नहीं ऐसा क्यों है मेरे साथ। मेरे को हर, ह-, मतलब एक तो ये अगस्त का महीना हो गया और एक अप्रैल का महीना हो गया, जिस टाइम मेरी शादी हुई थी और जिस टाइम मेरा जन्मदिन होता है, मतलब ये जन्मदिन वाला महीना, इन महीनों में पता नहीं क्यों मैं बीमार पड़ती ही हूँ। पता नहीं, पता नहीं क्या है ये मेरे साथ, हर बार का है। पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था, तब तो मैं यूट्यूब पे नहीं थी, उससे पिछली बार भी मेरे साथ हुआ था। कभी मुझे डेंगू हो जाएगा, कभी टाइफाइड हो जाएगा, कभी चिकनगुनिया हो जाएगा, मतलब पता नहीं क्यों मेरे साथ ऐसा हैगा। और ये मतलब यही नहीं है शादी के बाद ही नहीं है मेरे साथ, ये शादी से पहले भी मेरे साथ ऐसा था, पता नहीं क्यों होता है। आप लोग कमेंट करके मुझे बताना कि आप में से भी किसी के साथ ऐसा होता है, मतलब जो आपके बर्थ का महीना होता है उसमें आप बीमार पड़ते हो। और मेरा जो बर्थ का महीना है ना, इसमें तो मैं ज़रूर बीमार पड़ती हूँ, और दूसरा मेरी जो जिस टाइम मेरी शादी हुई थी उस वाले महीने में मैं ज़रूर बीमार पड़ती हूँ। और शायद आज आप लोगों को मेरी आवाज़ थोड़ी कम आ रही होगी, तो प्लीज़ इग्नोर करना। और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने, मुझे अब पसीना आ रहा है, दवाई खाई है अभी मैंने, तो अच्छा है पसीना आ रहा है। तो काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे बहुत सारे सवाल करे थे, सो सॉरी मैं आप लोगों के सवालों के जवाब नहीं दे पा रही हूँ। एक सब्सक्राइबर थे, उन्होंने मुझसे पूछा था कि आपकी बड़ी भाभी और छोटी भाभी के कितने बच्चे हैं। तो मेरी बड़ी वाली जो भाभी है उनके एक बेटा और एक बेटी है, और ये अभी इसके पीछे भी कोई थोड़ी सी स्टोरी है, मैं आप लोगों को कभी फुर्सत में बताऊंगी कि बच्चे दो ही करने थे, लेकिन ये जो तीसरा है ये थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हो गई थी उन्हें, इस वजह से हुआ। और छोटी वाली भाभी हैं, उनके एक बेटा है, वो तो आप लोगों ने देखा ही होगा, और जो बहन है उसके एक बेटी है, और मेरे बच्चे तो आपको पता ही हैं। तो उनके साथ कुछ प्रॉब्लम्स थी, इस वजह से उनके ये तीसरा चांस हो गया है। और बाकी मैं जैसे ही ठीक होती हूँ आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे व्लॉग्स लाऊंगी। और प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करिए, मेरी वीडियोस को लाइक कमेंट शेयर करिए, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ, लेकिन सच में उस हिसाब से मैं, मेरी मेहनत शायद रंग नहीं ला रही है। और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मेरे ब्लॉग जो हैं वो आपको अच्छे नहीं लगते। मैं कोशिश करती हूँ बहुत अच्छे ब्लॉग्स बनाने की, बट मैं पता है क्या है, मैं फ़ेक चीज़ें नहीं दिखा सकती हूँ। मैं जो हूँ रियल हूँ, मैं रियलिटी ही दिखाना चाहती हूँ, भले ही मैं धीरे धीरे आगे जाऊँ, लेकिन जो है मैं रियलिटी ही दिखाना चाहती हूँ। तो चलिए बहुत बातें कर ली, अब मेरे सर में दर्द होने लग गया है, तो अब मैं बस थोड़ा सा क्या करूँगी, आराम करूँगी। मैंने सोचा आप लोगों के साथ थोड़ी सी बातें कर लेती हूँ, क्योंकि बिस्तर पे लेटे लेटे भी ना परेशान हो जाते हैं। ऐसे तो मैंने अभी अपने लिए रोटियाँ सेकी हैं, अपने लिए गिलोय का पानी बनाया, और अभी मैं नहाई हूँ, क्योंकि बिगर नहाए ना फिर ज़्यादा बीमारी सी लगती है। फिर अपने कपड़े वपड़े धो के डाले, क्योंकि अगर आप बिल्कुल बिस्तर पे लेट जाओ ना तो आपको ऐसा लगेगा आप ज़्यादा बीमार हो। मैं, मेरे को ना बीमारी में लेटना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन बस जब ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ ना तभी मैं लेटती हूँ, जब मुझसे बिल्कुल उठा ही नहीं जाता। तो चलिए इस व्लॉग का मैं एंड करती हूँ यहीं पे। अगर आप लोगों को आज का जो व्लॉग है अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर देना। और प्लीज़ अभी मैं व्लॉग नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि मुझसे बन ही नहीं रहे हैं व्लॉग। देखती हूँ कल तक अगर मुझ में कुछ रिकवरी होती है या थोड़ा बहुत आराम मिलता है तो मैं ज़रूर आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे व्लॉग बनाऊँगी। कभी कभी सोचते हैं ना क्या सोचा था क्या हो गया, सच में जितना मैंने कमाया नहीं उतना मैंने दवाइयों में गंवा दिया। और मतलब हम लोग सिस्टर सिस्टर और हम ये सोच के गए थे कि हम लोग मंदिर जाएंगे और हम लोग मतलब रक्षाबंधन की शॉपिंग वगैरह करेंगे बच्चों के लिए, लेकिन क्या हुआ, कहते हैं ना कभी भी पहले से किसी काम को सोचना नहीं चाहिए, उसका उल्टा ही होता है। तो देख सकते हैं आप क्या हुआ है। तो चलिए अब जो हुआ है वो तो भगवान की मर्ज़ी होती है। तो चलिए मैं इस ब्लॉग का एंड करती हूँ और मिलती हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। सो प्लीज़ आप लोग अपना प्यार मेरे साथ इसी तरीके से बना के रखिए, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और अब तो ये है कि बुखार नहीं आ रहा है, कल रात में आया था, थोड़ा सा आया था, ज़्यादा नहीं आया था, मैंने चेक किया था, निन्यानवे बुखार था, निन्यानवे या सौ, मतलब निन्यानवे से थोड़ा सा आगे था, लेकिन पहले मुझे एक सौ चार, एक सौ पाँच बुखार आ रहा था, पर अब इतना बुखार नहीं आ रहा है। दवाइयों से फ़र्क तो पड़ रहा है, लेकिन देखते हैं ब्लड टेस्ट करवाने की नौबत ना आए बस। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.